बंधन कर रहने वाली व्यक्ति को हिंदी में बाका कहा जाता है अर्थात बाका जो भी होगा वज सज्जूला भी होगा कोई भी व्यक्ति या तो पैदाईशी सुन्दर होता है या बनाव श्रिंगार से सज्जूला बनता है जब सज्जूला सलूनेपन की बात आती है तो कृष्ण की छवी ही मन में उभरती है कृष्ण जी का नाम एक बाके बिहारी है श्रिकृष्ण हर मुत्रा में बाके बिहारी नहीं कही जाती बलकि होठो पर बासुरी लगाए कदम के विक्ष से कमर टिकाए हुए एक पैर में दूसरे को फसाए हुए तीन कोर पर जुकी हुई मुत्रा में ही उन्हें बांके बिहारी कहा जाता है भगवान तीन जुगर से तेरे हैं हूट, कमर और पैर इसलिए उन्हें त्रिभंगी भी कहते हैं आखिर इसके पीछे क्या राज है, इन सवारों से आज पर दाउट गया, जब बांके बिहारी मंदर के पुजारी शालुग उस्वामी ने सभी राजों के भारे में बताया है श्री रादे रादे थाकुर श्री बांके बहारीजी महाराज को त्रभंगी लाल क्यों कहते हैं इसके पीछे कई कारण हैं थाकुर श्री बांके बहारीजी महाराज तीन जगे से टेड़े हैं और ठाकुर श्री मांगे भारीजी महराज का एक नाम त्रबंगी लाल भी है जो उनको पिप्ली तेड़ा करता है ठाकुर जी जब अपने विग्रह सुलूप में खड़े होते हैं तो ठाकुर जी के पैल भी थोड़े जुके होते हैं थोड़ी कमर भी जुकी होती है थोड़े हाथों से और थोड़ा चेरा जुका होता है थाकुर जी जब रास में भी जब लिलाएं करते हैं तो त्रभंगी हो जाते हैं दूसरा कारण है कि थाकुर जी को त्रभंगी लाल इसलिए भी कहते हैं कि थाकुर जी तिर्शी तिर्शी निखाओं से अपने भक्तों को देखते हैं तोड़े से चंचल भी है उनका अपनों भक्तों के प्रति जो प्रतिकृया होती है उनकी वह बहुत चंचल, बहुत कोमल बहुत भक्तों के मन को हरने वाली होती है। बाके बिहारे कृष्ण का ही एक रूप है जो इसमें प्रदर्शुक किया गया है बाके बिहारे मंदिर ये वरिनावन का सबसे प्रमुख मंदिर है श्रिवा के बिहारे जी के दर्शन करे बिना तो वरिनावन की आत्रा भी अधूरी रह जाती है काना की नगरी से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर पर है हमारी पैनी नजर जुड़ी समचार सिटी 24 के साथ सबस्क्राइब करें, लाइक करें और पाएं सबसे पहले लेटिस्ट अबडेट